नमस्कार मित्रों, एक बार फिर हम आपके सामने लेकर के आए हैं एक ही बहुत ही ज़बरदस्त क्लास REASONING की। डाइस जो आप इससे पहले पढ़ रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन आज की क्लास बहुत ही मज़ेदार क्लास होने वाली, बहुत इंटरेस्टिंग क्लास आपकी होने वाली है। बहुत कुछ आप इस क्लास में सीखेंगे और शॉर्टकट भी सीखेंगे, कॉन्सेप्ट के साथ साथ आप शॉर्टकट भी सीखेंगे। उससे पहले क्वेश्चन में क्वेश्चन पर चलने से पहले हम लोग कुछ बातें ज़रा जान लेते हैं। इससे पहले दोनों क्लास में आपने जो कुछ भी देखा है, जो कुछ भी सीखा है, वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं आगे के लिए भी, उनका एप्लीकेशन पूरे टॉपिक में होता रहेगा। आइए देखते हैं आज क्या कॉन्सेप्ट हमें सीखना है नया। आज का जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी कोई क्वेश्चन इस तरह से आ जाए जिसमें किसी भी डाइस पे एक सरफेस ब्लैंक हो, खाली हो या उस पर क्वेश्चन मार्क हो, तो हम ऐसे क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो एक बात को आपको समझना होगा फिर से, भाई अगर कोई डाइस ओपन फॉर्म में है, खुला हुआ पासा है, और उसी पासे को बंद रूप में अगर बनाया जाएगा तो आप एक बात जानते हो बहुत अच्छी तरह से कि यहाँ पर जो रोटेशन फॉलो होगा वही रोटेशन यहाँ भी फॉलो होगा। जो सतह यहाँ पर विपरीत नहीं हो सकती वो यहाँ भी विपरीत नहीं हो सकती है। और तीसरी बात ये है यहाँ पर कि भाई ये दोनों स्ट्रक्चर जब एक ही चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ध्यान रखना मैंने क्या कहा, दोनों चीजें जब एक ही स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर अगर कोई चीज खाली होगा और यहाँ खाली कर रहे हैं तो ध्यान रखना कि सपोज करो मैं ये सतह इस पे क्वेश्चन मार्क कर दूँ और ये सतह यहाँ नजर आए, तो आप देखो क्या होने वाला है। जिस पे मैंने क्वेश्चन मार्क किया वो सतह अगर यहीं पर है तो आपको समझ में आ गया कि भाई इसके विपरीत जो यहाँ पर ये वाली सतह है, ये सतह इस साइड में आ जाएगी, लेकिन बाकी जो एक दो तीन चार ये सतह बच गए वो कहाँ जाएँगे। आपको पता होगा कि भाई एक सतह अपने चार सतह को पड़ोसी के रूप में रखता है, मतलब एक सतह के चार पड़ोसी होते हैं। तो यहाँ पर इन चारों में से कौन दो आएँगे ये हम अभी नहीं बता सकते, ये चीज हम नहीं बता सकते जब तक यहाँ पर कोई एक दिया ना जाए। मतलब अगर मैं इस क्वेश्चन मार्क की जगह कोई एक नंबर डाल दूँ और फिर देखो मैं इस तरह से डायग्राम बना दूँ, यहाँ मैंने लिख दिया फाइव, अब मैं यहाँ पर लिख दूँ फाइव और फोर। अब आपसे अगर पूछा जाए कि इस खाली सतह पर क्या होगा, तो आप देखो यहाँ से अब निकाल सकते हो। क्यों? क्योंकि आपने इससे पहले दो बातें समझी हैं। क्या? क्लॉकवाइज अगर रोटेशन होता है, जब भी यहाँ पर क्लॉकवाइज रोटेशन होता है तो यहाँ पर भी क्लॉकवाइज रोटेशन होता है। मतलब अगर यहाँ पर एंटी क्लॉक रोटेशन होगा तो यहाँ पर एंटी क्लॉक रोटेशन होगा। दूसरी बात ये थी कि अगर कोई रोटेशन यहाँ पर क्लॉकवाइज है तो यहाँ एंटी क्लॉक दिया गया जो भी पासा होगा वो एंटी क्लॉक में अगर फॉलो कर रहा तो क्या होगा, गलत होगा, इसका बंद फॉर्म नहीं हो सकता, इसका बंद रूप नहीं हो सकता। ये बातें आप लोगों ने यहाँ पर देखा था। तो इसी चीज, इसी सब कॉन्सेप्ट का यूज हम लोग आगे करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले कुछ बातें और आपको मैं बता दूं। यहाँ पर देखिए आप कि जब भी आप लोगों ने पिछली क्लास पढ़ा तो आपको ये चीज सीखने को मिला कि इधर की जो सतह है खुले हुए पासे में, इस तरफ की जो सतह है, ये वाली सतह, ये सतह ऊपर से नीचे मूव करती है, ऊपर से नीचे तक पूरा मूव करेगी। इसको मूव करने से जो भी इसका बंद पासे का डायग्राम बन करके आएगा वो कभी भी चेंज नहीं होगा। इसी तरह मैंने बताया था आपको कि ये वाली सतह, ये सतह मूव करके कभी भी यहाँ जा सकती है और ये वाली सतह मूव करके इधर को जा सकती है और यही सतह मूव करके यहाँ भी आ सकती है। इससे पासे के सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मतलब पासा जिस रूप में होगा उसी रूप में फिर से नजर आएगा, कोई भी अपोजिट यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा। जरा इस बात को समझिए। पहला केस, जब मैंने आपसे ये कहा कि ये वाली सतह ऊपर से नीचे मूव करेगी, तो भाई ये ऊपर से नीचे कहीं चली जाए दो के अपोजिट रहेगी, या दो ऊपर से नीचे कहीं चली जाए चार के अपोजिट रहेगी। मतलब ये जो रूल है अपोजिट का वो फॉलो करे, करेगा ये फिर से, क्योंकि वन फाइव थ्री और यहाँ पर मैं इसको सिक्स लिख देता हूँ, वन फाइव थ्री और सिक्स को ये किसी भी तरह से डिस्टर्ब नहीं कर रहा। अब यहाँ पर जरा देखिए आप, जो मैंने इसको सिक्स को मूव कराया यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ और ये तीसरी जगह पर, तो अगर सपोज करो सिक्स यहाँ मूव होकर के आता है तब भी तो फाइव का अपोजिट सिक्स है, अगर सिक्स यहाँ मूव करके आता है तब भी तो फाइव का अपोजिट सिक्स है, और सिक्स यहाँ मूव करके आता है तब भी तो फाइव का अपोजिट सिक्स है। और एक बात ध्यान रखना, यहाँ रोटेशन भी, इनका जो अपना रोटेशन था वो चीज़ कभी नहीं बदलेगी। देखो क्योंकि सिक्स जब यहाँ था तो बंद होकर के वन का पड़ोसी ही तो बन रहा था, अब अभी भी ये क्या बन रहा, वन का पड़ोसी ही तो बन रहा। इसके अगर पड़ोस में अगर आप देखो तो इसका एक पड़ोसी कौन है, तीन, दूसरा कौन है, दो, तीसरा कौन है, चार। तो देखो जब ये यहाँ पर मूव होकर के आ रहा तब भी तो इसका पड़ोसी कौन है, जरा देखो आप भाई, एक तरफ से वन है, दूसरी तरफ से क्या क्या जाएगा यहाँ पर, जरा देखो एक दो तीन चार, ये चारों पड़ोसी पहले भी थे, अभी भी यही चारों पड़ोसी यहाँ पर हैं, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर ये सिक्स यहाँ पर आता है तब भी देखो आप क्या, यही चारों पड़ोसी फिर भी इसके पास आ रहे हैं और यही चारों पड़ोसी यहाँ पर भी आ रहे हैं। तो आपको समझ में आ गया कि ये मूवमेंट जो हैं ये कभी भी डाइस को चेंज नहीं करते। इनका अगर आवश्यकता पड़ेगी तो हम लोग यूज करेंगे, बहुत बार क्वेश्चन में इनकी जरूरत पड़ जाती है। तो ये कॉन्सेप्ट आप अच्छे से समझना। और भी मूवमेंट इसके हैं, जैसे अगर आप चाहो तो वन को यहाँ से मूव करा करके नीचे लेके चले आओ सिक्स की जगह पर। जरा देखो इसको, अगर मैं वन को यहाँ से मूव करा के यहाँ लेकर के आता हूँ सिक्स की जगह पर, तो ये भी पॉसिबल है, वन यहाँ से यहाँ जा सकता है। तो खैर जितनी चीज़ आपने अभी सीखी बस उतने में हमारे क्वेश्चन हो जाएंगे, उससे ज़्यादा मूवमेंट और भी पॉसिबल है जिनको हम आगे सीखने की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे क्वेश्चन इतने में सॉल्व हो जाएंगे, इतने मूवमेंट की हमें रिक्वायरमेंट हो सकती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन को हम। ये है आपके सामने पहला क्वेश्चन। देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया, one two three, one two three, four three five, three four question mark. आप देखिए यहां पर इस डायग्राम में क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है एक सतह पर। अब इस क्वेश्चन को अगर आप एक, अगर आप सीख रखे हो, बेसिक चीजें बहुत अच्छे सीखे हो, तो आप एक चीज जरा देखना यहाँ पर कि ये क्वेश्चन मार्क की वजह से, क्वेश्चन मार्क जहां पर है वहां के दोनों सतह तीन चार यहाँ पे नजर आ गए। आप देखो उसी तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं जैसे पहले कर रहे थे। जरा देखना क्या हुआ, अगर तीन चार पांच हम इस रोटेशन में देखते हैं, तीन चार पांच हमने क्या लिखा भाई, तीन चार पांच, और रोटेशन क्या लिया हमने, क्लॉकवाइज। और यहां पर अगर मैं तीन चार से बढ़ने की कोशिश करूं तो तीन चार और क्वेश्चन मार्क आ गया, लेकिन ये तीन चार रोटेशन क्या रहा, एंटी क्लॉक रहा। जब ऐसी सिचुएशन बनेगी, ध्यान देना, हमने इस क्वेश्चन को देखो, जब भी दो सतह कॉमन नजर आ जाए क्वेश्चन मार्क वाले डाइस के, तो वहां पे इस तरह से अगर आप चेक करो तो देखो क्या निकलता, तीन चार तीन चार पांच। अगर यहां पर सेम रोटेशन होता तो हंड्रेड परसेंट पांच होता, लेकिन यहां पर सेम रोटेशन तो है नहीं, अपोजिट है। और जब ऐसी सिचुएशन बनेगी तब यहां पर फाइव का अपोजिट आएगा। फाइव का अपोजिट क्या होगा अगर हमें ये पता चल जाए तो काम हो जाएगा। जरा इन दोनों डायग्राम को आप देखो, इन दोनों डायग्राम को अगर आप देखो तो क्या दिख रहा है, यहां पर कॉमन है थ्री, और जो रोटेशन का टेक्निक हमने बताया था, तीन को यहां ले जाओ, चार को यहां ले जाओ, पांच को यहां ले आओ, तो देखो जब भी पांच यहां पे आएगा तो फाइव का अपोजिट क्या आएगा, टू। ध्यान देना, मैं फिर से इस चीज को यहां पर क्लियर करता हूं। भाई सॉरी तीन को हमें इस सतह पे लाना, तीन को मैं यहाँ पे लेकर के जब आऊँगा तो फाइव को हम कहाँ ले जाएँगे, यहाँ पर, और फोर आएगा यहाँ पर, तो फाइव का अपोजिट हमारा क्या आएगा, वन। तो भाई जब देखो यहाँ पर फाइव का अपोजिट वन आ चुका है और यहाँ रोटेशन जो था वो हमको यही बता रहा था, इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा, वन। तो ऑब्वियसली हमारा आंसर क्या होगा, ए पार्ट। ये फर्स्ट मेथड आपने देखा। भाई इसमें कुछ टाइम लगा, कुछ भी नहीं। अगर मैं यहाँ पर आपसे कहूँ कि ये सब तरीके आपको जो लगा रहे हैं आप, इन सब तरीकों को लगाने के लिए हमें इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, देखते देखते क्वेश्चन को कर लेना है। तो देखो कैसे कर सकते हैं हम लोग, आइए देखिए। जैसे आपने देखा तीन चार तीन चार, तो देखो रोटेशन आपको देखा तीन चार पाँच क्लॉकवाइज, तीन चार एंटी क्लॉकवाइज। अब ये क्लॉक था, ये एंटी क्लॉक था, इसका मतलब ये क्वेश्चन मार्क फाइव का अपोजिट है। अगर ये फाइव का अपोजिट है तो ये दोनों डायग्राम मेरी हेल्प करेंगे ये पता लगाने में कि फाइव का अपोजिट क्या है। अगर यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर थ्री है राइट सरफेस पे, राइट पे अगर हम थ्री को लेकर के जाएँगे तो फाइव मूव करेगा इस जगह पर, और फाइव यहाँ मूव करेगा तो इसका अपोजिट क्या आएगा, वन। हमारा आंसर क्या आ गया, ए पार्ट। अगर आप कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख लेते हो तो देखो ये वाले क्वेश्चन भी कितने आसान होने वाले। मैं आपको ये पहले बताता हूँ, दो तरह के क्वेश्चन यहाँ पर मिलेंगे। पहले ये वाले क्वेश्चन आप देखें कि ये वाले टाइप जिनको बड़ी आसानी से किया जा सकता है, अंतर क्या है इस क्वेश्चन में और आने वाले क्वेश्चन में जो आगे अभी आपको मिलेंगे दूसरे टाइप के। बस ये है कि यहाँ पर जो दो सतह हैं वो कहीं न कहीं नजर आते हैं। मतलब जिस डाइस का ब्लैंक फेस खाली सतह पूछा गया है उस डाइस के बाकी दोनों सतह किसी न किसी डायग्राम में नजर आते हैं। आगे आने वाले क्वेश्चन में आपको ये नजर आएगा दूसरे टाइप में कि ऐसी सिचुएशन नहीं बनेगी, तो उनको कैसे करना उसका तरीका आप लोग आगे सीखेंगे। और इसी क्वेश्चन को करने का और मेथड मैं आपको सिखा देता हूं, जरा इसको देखो। ये जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि बहुत बार इन सब की जरूरत पड़ जाती है, क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूं डाइस इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक इस टाइम पे है कि इससे बहुत ही कॉन्सेप्चुअल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बन रहे हैं, इसलिए इस टॉपिक को बहुत अच्छे से सीखना होगा। देखो अगर मैं डाइस को ओपन करना चाहूं तो देखो इसके लिए एक कंडीशन ये होती है कि आप जब भी डाइस को ओपन करने जा रहे हो तो दो डायग्राम आपके पास इस तरह से होने चाहिए कि जिनमें कम से कम, क्या मैंने कहा भाई, कम से कम एक सतह उभयनिष्ठ हो और ज्यादा से ज्यादा एक सतह उभयनिष्ठ हो। इसका क्या मतलब भाई, कम से कम एक सतह और ज्यादा से ज्यादा, मतलब केवल और केवल एक सतह उभयनिष्ठ हो बस।
अगर ऐसी सिचुएशन होगी तभी हम इसको ओपन कर पाएँगे। जरा देखो मैंने क्या कहा, एक सतह कॉमन, तो देखो यहाँ पर एक सतह कॉमन है। और मैं आपको बता दूँ जितने क्वेश्चन आप इस तरह से देखेंगे क्वेश्चन मार्क वाला, उनमें जरूर ऐसे डायग्राम आपको दिखेंगे कि जिससे आप डाइस को आसानी से ओपन भी कर सकते हो। तो जरा इसको ओपन करके हम लोग देखते हैं। आइए देखिए कॉमन क्या था भाई, तीन, तीन को यहाँ रख लिया बीच में, मतलब जो दोनों में कॉमन हो उसको ला करके बिल्कुल बीच में रख लो। दे, देखो डाइस खोलने के तो तमाम तरीके हैं, डायग्राम हम और भी यूज कर सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा कि आप एक डायग्राम पे इस चीज को सीखो तो ये आपके लिए आसान होगा। यहाँ पर देखो क्या है, अगर तीन को हम बीच में रखते हैं तो ये रोटेशन हमारा क्या बनता है, three one two anti clockwise. अब यहाँ से अगर हम देखें इस पॉइंट पे, याद करो कि भाई ये वही पॉइंट तो है, तो यहाँ से अगर हम चलें तो तीन एक दो हमको मिला, तो यहाँ पर देखो एक और दो, रोटेशन क्या रहा, anti clockwise, anti clockwise three one two three one two. अब आगे आप देखो तो फिर से थ्री मिल रहा है, मतलब ये सतह फिर से कॉमन आ रही है। और इसको अगर आप देखो इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में एंटी क्लॉक रोटेशन में ही देखो आप तो क्या मिलता है, थ्री फाइव फोर। यहाँ पर अगर हम लिखेंगे तो three five four anti clock rotation. मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि भाई रोटेशन हमेशा सेम तरीके से फॉलो किया करो, जो रोटेशन यहाँ है वही रोटेशन यहाँ है, जो रोटेशन यहाँ वही रोटेशन यहाँ पे है, क्योंकि आप पहले भी सीख चुके हो कि ये रोटेशन फॉलो होते हैं दोनों जगहों पर। अगर आप क्लॉकवाइज लेकर के चलोगे, जैसे ये एंटी क्लॉक दोनों लेकर के मैं चलाते हैं, हाँ एंटी क्लॉक से फिल किया, आप क्लॉकवाइज चलना चाहोगे तो देखो पॉइंट उठाओ क्लॉकवाइज लेकर के चलो, three four five three four five देखो सेम फॉलो करेगा। यहां से जाओ three two one three two one follow कर रहा है। और जरूरी नहीं कि हम यहां से ही शुरू करें, भाई हम यहां से शुरू कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस रोटेशन आप सेम तरीके से लेकर के चलना। तो इस तरह से पूरा डाइस ओपन हो गया, एक सतह खाली रह गई, वहां पर क्या होगा सिक्स। ये भी एक तरीका होता है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। जरा देखो आप भाई तीन और चार, तीन और चार अगर वहां है तो क्वेश्चन मार्क पे तीन और चार के विपरीत नहीं आ सकते, तीन का अपोजिट छह, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता, ये ऑप्शन हम काट सकते हैं चाहे तो इस तरीके से। और क्या दिखा भाई चार, चार का अपोजिट क्या है दो, भाई दो भी फिर हमारा यहाँ पर नहीं हो सकता, फिर बचा क्या पांच, पांच के लिए अगर आप चेक करोगे तो रोटेशन लगाना पड़ेगा। इसलिए हम कहते हैं कि जब भी आप डाइस को ओपन करो तो ऑप्शन चेक करने की जरूरत नहीं, सीधा आंसर चेक करो, सीधा सीधा आंसर चेक करो, आपका आंसर आने वाला है। जरा देखो कैसे कि भाई तीन चार क्वेश्चन मार्क, तीन चार, ये था तीन और चार। आइए देखते हैं इसको हम।
अगर मैं यहाँ से चलूं, किसी भी एक रोटेशन को ले लेता हूँ, फिर से एंटी क्लॉक लेता हूँ, थ्री फोर क्वेश्चन मार्क। मैंने क्या बोला भाई? Three four question mark. अब यही रोटेशन यहाँ पर फॉलो करो और सेम तरीके से थ्री फोर यहाँ पर पहुँचे हम। अब अगर मैं इधर को घूम जाऊँ इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में तो मेरा ये रोटेशन होगा कौन सा? क्लॉकवाइज। यहाँ पर हमारा रोटेशन क्या था? एंटी क्लॉकवाइज। और अगर मैं यहाँ से इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में इधर घूमूँगा तो रोटेशन क्या होगा हमारा? Clockwise, sorry anti clockwise. तो हमको एंटी क्लॉक रोटेशन ही तो चाहिए, तब हम यहाँ पर देखेंगे कि क्या चीज आ रहा। तो यहाँ देखो थ्री फोर और वन, क्या मिला हमको भाई? वन मिल गया। अब यहाँ पर जब वन मिला तो इसका मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह पर हमें क्या, हमको क्या मिला? वन। आप देखो फिर से हमारा आंसर वही आ रहा है फर्स्ट पार्ट। तो आपने एक चीज सीखा यहाँ पर कि भाई अगर ये रोटेशन का ही मामला था तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम सिर्फ देख करके डायग्राम कर दें बिना ओपन किए? बिल्कुल कर सकते हैं। जैसा हमने पहले वाले तरीके से किया था वही तरीका आप लगा रहे हो, three four question mark three four question mark का अप्रोच जो आपका था वही तरीका। लेकिन ये सिखाया क्यों, इसको सिखाने का मतलब क्या था, ये आप आगे सीखोगे, इसकी हमें जरूरत पड़ेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। बच्चों एक जरूरी सूचना आपके लिए है, आप अगर EXAM COACH इंस्टीट्यूट संपर्क करना चाहते हो किसी भी ऑनलाइन क्लास के लिए, कोई किसी भी क्वेश्चन के लिए, आप कोई भी डाउट्स वगैरह हैं आपके, कुछ भी क्लियर करना चाहते हो, आप डायरेक्टली वीडियो में दिख रहे नीचे जो नंबर दिख रहा है इस नंबर पर सीधा आप कांटेक्ट कर सकते हैं, WhatsApp के माध्यम से, Telegram के माध्यम से या कॉल करके। इस क्वेश्चन को आप देखिए, यहाँ पर फिर से तीन डायग्राम दिए गए हैं और यहाँ पर है क्वेश्चन मार्क। ये क्वेश्चन मार्क यहाँ पर अगर आपको दिखा तो तुरंत आप क्या करो, इसके पड़ोसी को चेक करो। दो पड़ोसी इसके कौन कौन से हैं, ए और बी। यहाँ पर देखो तुरंत नजर आ गए ए और बी। और जैसे इस तरह की सिचुएशन दिखती है क्वेश्चन हमारे लिए आसान होता है। मैं अगर रोटेशन यूज करूँ ए बी डी ऐसे चलूं तो A B question mark, same rotation मिल गया है तो, और सेम रोटेशन मिला तो इसका मतलब ये क्वेश्चन मार्क कुछ और नहीं डी ही है। देखा आपने कितना आसान है ये क्वेश्चन, देखते देखते हो जाते हैं। वैसे जब तक आपको पता नहीं था तब तक आपके लिए कितना हेक्टिक होता था, ऑप्शन काटो, ये करो वो करो, कुछ नहीं करो, देखते जाओ। आगे अगला क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन आप जरा देखना, one six three three five four four two question mark. भाई अब क्या करोगे, की बार यहाँ पर फोर टू है और यहाँ कहीं फोर टू तो नजर नहीं आ रहे हैं। अगर मैं ऑप्शन काटने की कोशिश करूं, आप एक चीज जरा यहां पर देखो, अगर मैं यहां से चेक करने की कोशिश करूं कौन सा अप्रोच, भाई फोर का अपोजिट नहीं होगा, टू का अपोजिट नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे भाई दो ऑप्शन तो काट देंगे, हमारे पास फिर भी तो बच जाएगा दो ऑप्शन। अब उन दो, दो में से किसको काटें ये बात नहीं समझ में आएगी। इससे, इससे बचने का तरीका जरा दिखाता हूं आपको। देखो कैसे निपटना, अभी जो आपने सीखा, तुरंत डाइस को कर दो ओपन, और जैसे आप ओपन करोगे ये सारे के सारे रोटेशन दिखा देगा, सारे के सारे अपोजिट दिखा देगा, सारी चीज बिल्कुल आपके सामने ला करके रख देगा। जरा देखो इसको, कॉमन क्या है भाई इन दोनों में, थ्री। और मैंने आपसे पहले कहा कोई भी ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क वाले में जिसमें एक कॉमन ना हो। अगर ये इस तरह का सिचुएशन नहीं देंगे तो फिर आपको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लिख करके देंगे वो, और उस इंफॉर्मेशन में यही चीज होगा कौन किसका अपोजिट जा रहा है या कौन किसका पड़ोसी है, इस तरह से आपके सामने डेटा आएगा जिससे आप आसानी से या तो ओपन कर सको या ऑप्शन को काट सको। तो देखो तीन को मैं यहां पर अगर लिखता हूं तो three one six, three one और सिक्स, कौन सा रोटेशन था भाई, एंटी क्लॉक। फिर से यहां पर anti clock three five four, फिर से एंटी क्लॉक रोटेशन हमारा हुआ। भाई बचा क्या इसमें, दो। अगर आप यहां देखो तो फोर और टू नजर आ गए, फोर टू तो यहां भी नजर आ गए। भाई अगर रोटेशन एंटी क्लॉक में ले लूं, फोर टू क्वेश्चन मार्क, क्या मैंने लिखा भाई, फोर टू क्वेश्चन मार्क, तो यहां देखो अब हमको एंटी क्लॉक मूव करना हो, जब एंटी क्लॉक मूव करना तो हम इधर घूम करके जाएंगे, और आपको पता है वन तो नीचे तक आता रहता है, वन तो यहां से यहां तक, ये तो पूरा उसी का क्षेत्र है। तो भाई वन यहां कभी भी आ सकता है, तो इसका मतलब यहां पर फोर टू और क्या है, वन। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर आया क्या मेरा, वन। देखा आपने डाइस खोलते ही कितना आसान हो गया इस क्वेश्चन को करना। तो आपने दोनों मेथड सीख लिए। पहला मेथड ये था आपका कि जिसमें एक सतह दो सतह जो दिख रहे हैं वो दोनों सतह कहीं नजर आ रहे हों, उस क्वेश्चन को हम लोग देखते देखते कर ले गए। और दूसरा क्वेश्चन ये आपके सामने जिसमें आपने देखा कि केवल एक सतह दिख रहा है, दूसरा सतह नहीं दिख रहा है, और इस क्वेश्चन को आप करने के लिए फिर से एक बढ़िया सा मेथड सीख लिए। तो इस तरह से अब आप इस तरह से आने वाले सभी क्वेश्चन को बड़ी आसानी से कर सकते हो। जरा इस क्वेश्चन को देखो एक बार। भाई मैंने पहले भी बता रखा है, डाइस पे नंबर भी आ सकते हैं, सिंबल भी आ सकते हैं, कलर भी आ सकते हैं, अल्फाबेट भी आ सकते हैं। इस तरह की सिचुएशन कभी भी, क्योंकि देखो यहां पर इन्हें कॉन्सेप्ट चेक करना है। डाइस में वास्तव में नंबर सीट होते हैं भाई वन से लेकर सिक्स तक, लेकिन इनको क्या करना है, बस इन्हें कॉन्सेप्ट चेक करना, तो कुछ भी दे देंगे आप उस पर, बस कॉन्सेप्ट आपका चेक करने के लिए आप कॉन्सेप्ट बताओ। देखो यहाँ पर क्या है, एक चीज और यहाँ पर सुनो आप लोग भाई, वन से सिक्स तक नंबर्स तो होते ही होते हैं, लेकिन विशेष रूप से मैं बात करूँ तो एसएससी में ऐसे क्वेश्चन भी आ चुके हैं जिसमें वन से सिक्स तक के नंबर नहीं होते। किस तरह के वो डाइस होते हैं, एक्चुअल में वो लैंग्वेज में लिख करके देते हैं, एक बस सेंटेंस में लिख करके देते हैं। ये लिखते हैं कि जो डाइस है वो डाइस इवन नंबर डाइस है, इवन नंबर डाइस या कह देंगे ऑड नंबर डाइस। तो इसका मतलब जरा आप समझ लेना, क्योंकि एग्जाम में आ चुका है एसएससी में ये क्वेश्चन, तो इसलिए ये समझना बहुत जरूरी है आपके लिए। इवन नंबर डाइस का मतलब क्या है? इवन नंबर डाइस का मतलब ये होता है कि आपके डाइस पर जो नंबर्स हैं वो इवन फॉर्म में है। इवन मतलब सम संख्या, मतलब उस डाइस पे सम संख्याएँ हैं। तो भाई अब आपको समझ में आ गया कि ये वन से सिक्स का मामला नहीं है, अब की बार मामला बदल गया। क्या है, यहाँ पर सब सम संख्याएँ और सम संख्याओं की शुरुआत दो से होती है, इसलिए डाइस पे जो संख्याएँ आएँगी वो दो से शुरू होंगी, दो, चार, छह, आठ, दस और बारह। छह नंबर ही तो होंगे और छह इवन नंबर आपके सामने ये आ गए। और दूसरा जो आपका ऑड लिखा हुआ है, जिसको HINDI में क्या कहते हैं, विषम नंबर। अगर विषम का डाइस दिया जाएगा तो वहाँ पर जो शुरुआत होगी वो होगी आपकी एक से, लेकिन एक से छह मत बोलना, यहाँ पर इवन नंबर भी है, हम ऑड की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो क्या होगा, one, three, five, seven, nine and eleven, ये छह नंबर आपको नजर आएँगे। तो ये जब भी सेंटेंस के रूप में लिख करके यहाँ पर इस तरह से आता है, या फिर आपसे कभी कहा जाए डाइस, जब डाइस कहा गया तो डाइस का मतलब नंबर डाइस मतलब ये हुआ, नंबर डाइस का मतलब ये हुआ एक से छह तक। इवन नंबर डाइस का मतलब क्या हुआ, दो से बारह तक। Odd number, odd number dice का मतलब हुआ एक से ग्यारह तक। तो ये तीन तरह की बातें हैं जो आपको समझना था यहाँ पर। इस तरह से सेंटेंस आपके सामने आता है। भाई डाइस तो इतना जबरदस्त टॉपिक है, अगर आप पढ़ते रहो तो बहुत ही मजा आने वाला, लेकिन हम इतना लंबा इसको खींचना नहीं चाहते। आपके लिए बस उतना आवश्यक है जितना आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। बाकी जिनको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है इसके लिए, तो उसके लिए हमारा, हम लोगों का जो बैच आने वाला है, EXAM COACH का जो बैच आएगा, जिसमें हम लोग बिल्कुल जीरो से हाई लेवल तक कवर करेंगे, उन सब क्लासेस को आप देखना। ये फाउंडेशन क्लास है, बेसिक क्लास है, जिसमें हम लोग बेसिक क्वेश्चन को कर रहे हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन और आपके सामने मैं जरा रखता हूँ। इस तरह से भी एक बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था, इस क्वेश्चन को आप समझ लो पहले, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। जैसे यहाँ पर इस तरह से इन्होंने दिया था, उसी तरह सेंटेंस के रूप में कुछ क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में। देखो क्या, एक बार क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया, डाइस में किसी भी सतह के सतह के कितने पड़ोसी होंगे? कितने पड़ोसी, मतलब किसी भी सतह का मतलब ये हो गया एक सतह के कितने पड़ोसी। तो अभी अभी हमने आपको बताया था कि भाई जब भी एक सतह होता है तो उस सतह के, उस सतह के विपरीत सिर्फ एक ही सतह तो होता है। भाई इसके विपरीत बस इसका ये पीछे वाला ही तो आएगा, बाकी ये चार के चारों जो दिख रहे हैं, दो इधर एक इधर एक नीचे, ये चारों तो इसके पड़ोसी हैं। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा भाई, फोर। ऐसे भी सेंटेंस बेस्ड क्वेश्चन आ चुके हैं। और इसके अलावा क्वेश्चन और कैसा आता है, कुछ क्वेश्चन सेंटेंस बेस्ड ऐसे होते हैं जिसमें बस कहानियां ही लिखी रहती हैं और आपको डायग्राम नहीं नजर आएगा। आगे हम लोग उस सब क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर एक क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़ता हूँ और आप इसको कमेंट करके बताइएगा। बढ़िया से क्वेश्चन एग्जाम में ये भी पूछा गया, एक स्टैंडर्ड डाइस पर, मतलब एक मानक पासे पर, एक मानक पासे पर कुल कितने बिंदु होते हैं? कुल कितने बिंदु होते हैं, मतलब how many dots, how many total dots on a standard dice. और ये आपका क्वेश्चन है, आपको बताना है, इसका जवाब कमेंट करके बताना है। मैं बता दूं, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि ये वाला क्वेश्चन इसका आंसर क्या होगा, और मैंने ये भी कहा था आप लोग कमेंट करके बताइएगा। अब मैं इसका आंसर बताने जा रहा हूं। आप लोग देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है और उस क्वेश्चन का आंसर क्या है जरा देखो। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था एक मानक पासे पर कुल कितने बिंदु होते हैं, how many dots on a standard dice. तो यहाँ पर अगर आप देखो, आपको एक बात तो पता है स्टैंडर्ड डाइस में कि हम तीन नंबर तीन तीन अलग ग्रुप बनाते थे ऐसा, जिनमें सम क्या आता था सेवन, अगर आपको याद हो तो वन का अपोजिट सिक्स, टू का अपोजिट फाइव, थ्री का अपोजिट फोर। तो जब सब यहाँ तीन ग्रुप हैं ऐसे सात के, तो इनका टोटल क्या होगा seven into three equal to twenty one.
आंसर क्या होगा हमारा? 21। ये समझने के लिए था, ये तो हम लोग ऐसे ही कर सकते थे। अदरवाइज आपके सामने एक तरीका ये हो सकता है भाई, आपको पता है एक से लेकर के कहाँ तक, छः तक के नेचुरल नंबर हैं जिनका हमें सम करना है, तो n into n plus one divide by two, ये फार्मूला आप MATHS का यहाँ पर यूज कर सकते हो, तो भी हमारा आंसर क्या आएगा, 21। ये दोनों तरीके हैं आपके पास, जो आपके दिमाग में स्ट्राइक करेगा वो दोबारा क्वेश्चन आने पर आप उस तरीके से कर सकते हो। देखो यहाँ पर अगला क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। पिछले क्लास में जो हम लोगों ने सीखा था उसकी प्रैक्टिस करते हैं। जरा यहाँ पर देखो इस क्वेश्चन को, यहाँ पर क्या लिखा गया है, W और यू। अगर आप देखो तो क्वेश्चन में कहीं W और यू नजर नहीं आ रहा है, दोनों साथ साथ क्या नजर आ रहा है, सिर्फ यू नजर आ रहा है। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को अगर हमें करना होगा तो फिर से हमारे पास वही अप्रोच है कि भाई फट से इसको क्या करो, ओपन करो। कैसे ओपन कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास इस तरह का एक दो डायग्राम ऐसा है जिसमें एक सतह क्या है, कॉमन है, और वो सतह कौन सा है भाई, डी। डी अगर कॉमन है तो एंटी क्लॉक चलोगे डी एम एस होगा, और यहां जाओगे तो डी why you होगा। ये हमारे सामने सिचुएशन होगी। और यहां पर पूछा गया है डब्ल्यू और यू के बारे में, तो यहां पर एक करेक्ट करना इसको, डी के बाद एम एस था, इसमें डी के बाद why you था। यहां पर एक स्पेस बच गया था जो किसके लिए था, अगर आप यहां पर देखो तो ये तीसरा डायग्राम हमको बता रहा है यू। पूछा किसके बारे में गया था, डब्ल्यू यू के बाद। अब देखो हमारे पास दो सिचुएशन है, या तो हम डब्ल्यू यू से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉक घूम जाएं और हमको मिलेगा क्वेश्चन मार्क, या यू डब्ल्यू से क्लॉकवाइज घूम जाएं तो हमको मिलेगा क्वेश्चन मार्क। दोनों में से कोई एक अप्रोच आपको लगा लेना है। जरा देखो यहाँ पर, पहले तो ये देखो ये दोनों हैं कहां पर, ये इस जगह पर हैं। अब डब्ल्यू यू से अगर हम बढ़ रहे हैं तो देखो डब्ल्यू यू हमने क्या लिखा, डब्ल्यू यू क्वेश्चन मार्क, और रोटेशन हमारा क्या मिल गया, एंटी क्लॉक। अगर यहां से हम चलेंगे तो डब्ल्यू यू और रोटेशन अगर हम एंटी क्लॉक चाहते हैं तो हम घूम करके कहां पर आएंगे, इस जगह पर। तो इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, वाई। फिर से एक बार आप देख लो इसको, पहले हमने इसको क्या किया, कॉमन को यहां रखा और रोटेशन लगाया एंटी क्लॉक का यहां पर, फिर से कॉमन को यहां पे देखा और रोटेशन लगाया क्या एंटी क्लॉक का, फिर उसके बाद W और U को देखा, W U question mark anti clock rotation में हम चले तो इसलिए W U anti clock में चले, Y मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं हम लोग। यहाँ पर देखो फिर से है डब्ल्यू यू और क्वेश्चन मार्क, सेम सिचुएशन यहाँ पर फिर से एक सतह खाली है। अब इसके लिए यहाँ पर अगर देखो तो आपके सामने दो डायग्राम आपको ऐसे जरूर मिलने वाले हैं जिनमें एक सतह कॉमन होगा। अगर आप ऑप्शन काट सकते हो तो ऑप्शन भी काटने का एक टेक्निक जो मैंने आपको पहले सिखाया है वो अप्रोच लगाओ। अदरवाइज इन दोनों डायग्राम को आप देखो, यहाँ पर जो डायग्राम क्या दिख रहे हैं, इन दोनों डायग्राम में कुछ कॉमन है। कॉमन क्या है भाई, डी।
डी यहाँ पर कॉमन है तो इसके थ्रू हम इसको क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। सबसे बढ़िया अप्रोच, कोई भी क्वेश्चन आपका अगर हो तो आप उसको ओपन करके सॉल्व करोगे तो हमेशा आंसर करेक्ट आएगा, इस बात का ध्यान रखना। बाकी ऑप्शन काटने की जो टेक्निक आपको सिखाया है उसके थ्रू भी आप काट सकते हो यहाँ पर। तो देखो एंटी क्लॉक चलेंगे हम तो डी एम एस यहाँ पर मिलेगा हमें एंटी क्लॉक, और ये बनेगा D Y U, D Y U ये मिल जाएगा हमको। और यहाँ पर एक सतह जो खाली हो गया, अगर आप यहाँ देखो तो डब्ल्यू लिखा हुआ है दो डायग्राम में, यहाँ पर डब्ल्यू नहीं था, ये हो गया। तो इस तरह से ओपन हुआ। और यहाँ पर है डब्ल्यू यू क्वेश्चन मार्क, तो देखो यहाँ पर अगर हम डब्ल्यू यू से बढ़ते हैं तो यहाँ डब्ल्यू यू क्वेश्चन मार्क की ओर बढ़े तो रोटेशन हमारा क्या मिला, एंटी क्लॉक। तो डब्ल्यू यू फिर से हम क्या चलेंगे, एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉक चलेंगे तो हमें आंसर क्या मिलेगा, वाई। इसलिए आंसर क्या होगा हमारा, बी पार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, यहाँ पर पूछा गया है अपोजिट ऑफ फाइव, पाँच का विपरीत यहाँ पर क्या होगा। तो सबसे पहले देखो पाँच है कहाँ पर, भाई पाँच यहाँ पर है, क्या और कहीं पाँच नजर आ रहा है? बिल्कुल नहीं। अब आप या आप यहाँ देखो कि ये ये क्वेश्चन बिल्कुल पहले वाले क्वेश्चन की तरह इससे पहले जैसा आप कर चुके हो। यहाँ देखो क्या है फोर वन, क्या कहीं फोर वन नजर आ रहा है क्या आपको? बिल्कुल नहीं। अगर फोर वन कहीं होता तो पाँच का अपोजिट हम तुरंत वहाँ से निकाल लेते। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखो कि क्या सिंगल सतह कहीं से कॉमन जा रहा है, अगर सिंगल सरफेस कहीं से कॉमन गया, जैसे इन दोनों में देखो तो कोई नहीं कॉमन है। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये कॉमन हमको दिख रहा है। अगर ये दोनों कॉमन हो गया तो जरा देखो यहाँ पर, अगर ये दोनों कॉमन हैं तो सीधा सीधा हम यहाँ पर रोटेशन लगा सकते हैं और ये रोटेशन हमारा इस तरह से जाएगा और तीन हमारा घूम के यहाँ आएगा और इसलिए सेम टू सेम डायरेक्शन में आ जाएँगे हमारे दोनों क्या पाँच। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या आने वाला है, तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया find out which cube can be made by folding the open shape diagram. मतलब ये जो खुला हुआ पासे का चित्र है, इस चित्र से हम इनमें से कौन सा क्लोज डायग्राम प्राप्त कर सकते हैं। इस डायग्राम को करने के लिए, इस क्वेश्चन को करने के लिए हम आपको बताते हैं। देखो यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट आपको सीखना होगा, एक छोटा सा। देखो जब भी मैंने आपसे क्या कहा कि जब भी इस तरह से ओपन डायग्राम आपके सामने होता है तो इसको हम लोग जब क्लोज करते हैं तो क्लोज करते हैं तो क्या होता है, अपोजिट सतह ये सब होते हैं। और अगर ये सब सतह अपोजिट होते हैं तो ये कभी भी तीन सतह जो सामने नजर आएँगे ना तो वहाँ दिखाई पड़ेंगे ना तो इनके पीछे दिखाई पड़ेंगे। तीन सतह जो छुपे हुए हैं उसमें भी नहीं दिखाई पड़ेंगे अपोजिट वाले, और ना ही इधर को। जरा देखो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं कह दूँ कि यहाँ पर है वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, तो देखो क्या निकला, वन का अपोजिट निकल के आया थ्री, टू का अपोजिट निकल के आया फोर और फाइव का अपोजिट निकल करके आ गया सिक्स। तो यहाँ पर देखो वन टू फाइव अगर आप देखो तो ये तीन एक तरफ आपके हो गए और तीन चार छह एक तरफ हो गए। मतलब अगर आप यहाँ देखो, अगर तीन यहाँ नजर आया तो पीछे ही इसका अपोजिट जाने वाला है।
मतलब वन कहाँ जाने वाला है? पीछे, पीछे वाली सतह पर। तो यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि भाई यहाँ पर जो तीन का अपोजिट वन है वो जब यहाँ नहीं नजर आएगा तो पीछे नजर आएगा। सेम उसी तरह ये भी कह सकते हैं कि अगर चार यहाँ है तो दो पीछे गया, छह यहाँ है तो पाँच पीछे गया। मतलब ये तीनों कभी आपस में अपोजिट नहीं हो सकते और जो तीन पीछे गए वो भी कभी आपस में अपोजिट नहीं हो सकते। इसी इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए हम इस क्वेश्चन को जरा सॉल्व करें। जरा देखो यहाँ पर दो चार एक छः और पाँच तीन, ये क्या हो जाएँगे? विपरीत हो जाएँगे, अपोजिट हो जाएँगे। अगर ये अपोजिट हो गए तो यहाँ पर देखो हम ऑप्शन कैसे काट सकते हैं। ये अगर आप देखो तो दो चार ये कट गया हमारा, क्योंकि दो चार यहाँ पड़ो, पड़ोसी दिख रहे हैं यहाँ पर और यहाँ क्या है? अपोजिट है। सेम उसी तरह वन और सिक्स को देखो, वन और सिक्स क्या कहीं पर नजर आया? बिल्कुल, ये ऑप्शन हमारा कैंसिल हो गया क्योंकि यहाँ फिर से पड़ोसी हो गए। फाइव और थ्री, फाइव और थ्री इसमें नजर आया, इसलिए ये भी हमारा ऑप्शन क्या हुआ? कैंसिल आउट हुआ। तो हमारा आंसर क्या हुआ? Last part. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर से पूछा गया इसमें find out which cube can be made by following the folding the open shape diagram. फिर से वही चीज है कि इनको फोल्ड किया गया तो क्या बनेगा। थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, अच्छे से इस क्वेश्चन को देखना होगा आपको। पहली चीज तो ए का अपोजिट ए, ए का अपोजिट ए अगर आप देखो तो यहाँ पर है, ये कैंसिल आउट हो गया। दूसरी चीज ब्लैंक का अपोजिट ब्लैंक, और अगर यहाँ पर देखो तो ये ब्लैंक है, ये कैंसिल आउट हो गया, बस ये बच गए यहाँ पर। तो लेकिन यहाँ पर बी का अपोजिट क्या है? सी, और अगर आप देखो तो बी का पड़ोसी नजर आया, इसलिए ये भी नहीं होगा। आंसर क्या होगा हमारा? C part. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फिर से सेम क्वेश्चन, यहाँ पर फिर से इसको क्यूब ही पूछा गया, इसको पैक करने के बाद किस तरह से होगा। आप देखो यहाँ पर जरा, अब की बार आपके सामने डायग्राम थोड़ा सा अलग है। इस तरह के डायग्राम के लिए मैं आपको बता दूँ, ये डायग्राम जब भी अंदर की ओर पैक होगा तो ये जो आपको दिख रहा है बिल्कुल सामने वाली सतह, इस सतह के ठीक विपरीत में जो आपके आएगा वो कुछ इस तरह की सिचुएशन बन करके आएगा। क्यों? क्योंकि ये जाएगा आपका राइट से, इधर से लेफ्ट से गया, ऊपर से और नीचे से। तो पहले तो इस तरह की सिचुएशन होगी और फिर उसके बाद यहाँ ऊपर से और नीचे से इस तरह से आएँगे चारों और पैक कर देंगे, इस तरह का बनेगा। मतलब अगर आप देखो तो इस क्रॉस के अपोजिट में इस तरह का बनेगा, लेकिन यहाँ पर दो सर्कल दिख रहे हैं तो इस तरह की सिचुएशन होगी, मतलब क्रॉस का अपोजिट ये वाला होगा। अगर आप यहाँ चेक करो तो देखो क्रॉस के अपोजिट में जो है वो यहाँ पर पड़ोस में दिख रहा है, इसलिए ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। फिर उसके बाद आप देखो यहाँ पर बाकी ऑप्शन को, तो ये ऑप्शन हमारा इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि हमेशा इस तरह से जाने वाले हैं ये दोनों, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। सेम उसी तरह ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर फिर से ये वाली सिचुएशन नहीं बन रही है, इसलिए आंसर क्या होगा हमारा डी पार्ट। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और भी अच्छे क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।